बाबा हरिदास नगर्थाना पुलिस ने तीन लुटेरों को गिरफतार किया है जिनके पास से दो कंट्री मेड पिस्टल, तीन जिन्दा कार्टूस और वारदात में इस्तमाल बाइक बरामत की गई है पुलिस को तीन लुटेरों के बारे में एक शिकायत मिली जिन्नोंने बंदूग की नौक पर डकैती की एक वारदात को अंजाम दिया और मौके से फरार हो गए शिकायत मिलते ही पुलिस टीम हरकत में आई और कारवाई शुरू की गई इस दोरान तकनिकी निगारानी की मदद ली गई और खूफिया जानकारी विक्सित की गई अंत में टीम उस मोटर साइकी की संख्या का पता लगाने में सफल रही जिसका इस्तमाल अपराद को अंजाम देने के लिए किया गया था इस सुराग की मदद से टीम ने असली दोशियों का पता लगाया और इस वारदात को अंजाम देने वाले तीन आरोपियों को गिरफतार कर लिया जिनके पास से दो कंट्री मेड पिश्टल, तीन जिन्दा कार्टूस और वारदात में इस्तमाल बाइक बरामत की गई है बाबा हरिदास नगर थाने की टेक्निकल सपोर्ट टीम ने सोला तारीको एक हाउस रावडी के इंसिडेंट में जो अक्यूज थे उनको तीन लोगों को अरेश कर लिया है इसे मेन अक्यूज जो है वो अजय है यह बीफी ए लक्षमी नगर का और साथ साल जीर में रहके यह रावडी के केस में कन्विक्ट हुआ था पहले एक साल पहले ही लोटा है दोनों जो असोशियेटर उसमें से एक बाबा रिजास नगर इलाके का रहने वाला है दूसरा लक्षमी नगर का रहने वाला है इनसे दो कंट्रीमेट पिश्टल तीन लाईव काटीजेज और एक मोटर साइकल जो कि हाउस वाबरी में यूज हुआ वे बरामत कर ली गई है